आप सभी को नमस्कार स्वागात है आप सभी का चैनल एश्टरल अजर में और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 25 तारिक बुद्वार को देउठनी ग्यारस है और देउठनी ग्यारस का बहुत अधिक महत्तो है भारत के अंदर देउठनी ग्यारस से ही विवाधी के महरत करने वाले हैं अदिव führen जैसी ग्यारस का महत्तो क्या कर सकते हैं हम अपने मनों काम नहों को पूरी करने के लिए कि सात ही हम यह भी जानेंगे कि असली शाली ग्राम कहां से प्राप्त किया जा सकता है और क्यूश कि वह ही सेंधिक्ट दुरॉश घू Сп effic奇 झार इनसे ही जाने और वो दिन है कार्तिक शुकलपक्ष की ग्यारस। इस दिन को प्रबोधिनी एकादशी या फिर देव उठनी ग्यारस भी कहा जाता है। भारत में इस दिन को बहुत हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान विश्नु आशार शुकलपक्ष की ग्यारस को शीर सागर में विश्राम करने चले जाते हैं। और चार महीने बाद कार्तिक शुकलपक्ष की ग्यारस को उठते हैं। इस दिन को देव उठनी ग्यारस कहा जाता है। जब विश्णु जी सोते हैं तो उस समय विवाह आदी शुब कारे वरजित हो जाते हैं और दे उठनी ग्यारस से विवाह आदी के महुरत फिर से शुरू हो जाते हैं प्रबोधिनी एकादशी को तूलसी और शालिग्राम के विवाह का भी प्रचलन है जो की विवाह के शुरू होने का संकेत है अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग तरीके के रिती रिवाजों को देखा जाता है दे उठनी ग्यारस के दिन आएए जानते हैं तूलसी और शालिग्राम के विवाह का महत्रूद शालिग्राम वास्ताओं में भगवान विश्णु ही है और बिना तूलसी के हम उनकी कलपना नहीं कर सकते हैं कार्तिक का महिना भगवान को सबसे प्रिय महिना है और इसी कारण कार्तिक महिनी की ग्यारस देउटनी ग्यारस के नाम से प्रसिद्ध है और इसी धिन भारत वर्ष में तुलसी विवहा का आयोजन होता है और इस दिन के बाद से शुब विवहा के कारेकरम आयोजित होने लग तुलसी का एक नाम व्रिंदा भी है। ऐसा कहा जाता है कि तुलसी का विवहा एक जालंधर नाम के राक्षत से हुआ था और तुलसी के तप के प्रभाव से कोई भी जालंधर को हरा नहीं पा रहा था। इसी के समाधान के लिए देवतागन भगवान विश्नु के पास गए और प्रार्थना की तब भगवान विश्नु ने तुलसी के पती का रूद धरा और तुलसी के पास गए जिससे उसका तप भंग कर सकी। जब तुलसी को पता चला कि उसके साथ धुका हुआ है तो उन्हो पतर बनने का शराप दिया श्रीहरी उसी समय पत्थर बन गए और तब ही से शालीग। वास्तावमें तुलसी भगवान विश्नु को पती की रूप में भी पाना चाहती थी और इसी कारण भगवान विश्नु उनके पास गए रूप बदलकर परन्तु अपनी तपस्या के भंग होने के दुखक से तुलसी ने अपना शरीर छोड़ दिया और तब गंडक नदी का अस्तित्व आया और इसी कारण गंडक नदी का पत्थर ही शालिग्राम के रूप में पूजा जाता है इस नदी को नेपाल में नारायनी नाम से जाना जाता है तो असली शालिग्राम गंडक नदी में ही पाया जाता है अगर आप गंडक नदी के किनारों पर देखेंगे तो धेरो शालिग्राम पत्थर हमें नजर आ जाते हैं आईए अब जानते हैं कि ये हम देव उठनी ग्यारस को क्या कर सकते हैं अपने जीवन को सफल बनाने के लिए साथ ही भगवान विश्णू और तुलसी मा की कृपा प्राप्त करने के लिए इस दिन जल्दी उठके देनिक कार्यों से मुक्त हो जाना चाहिए अगर कोई पवित्र नदी के आसपास रहते हैं तो उन्हें पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए तुरे दिन वरत रखके भगवान विश्णू और तुलसी देवी की आराधना पूजा करनी चाहिए भगवान विश्णू और तुलसी का विवहा करना चाहिए विश्णू सहस्तनाम और तुलसी स्रोत्रम का पाठ करना भी अतिशुभ होता है अगर किसी को विवाह में परेशानी आ रही है तो तुलसी विभा का आयुजन अवश्य करना चाहिए इससे भगवान विश्णु और तुलसी जी का आशिर्वात प्राप्त होता है और विभा के योग बनते हैं देव उठनी एकादशी को तुलसी की पूजा शद्धा और विश्वास से करने से सफलता के रास्ते खुलते हैं और संपनता भी आती है भगवान विश्णु की पूजा में तुलसी के पत्ते जरूर प्रियोग करें उनके चर्णों में तुलसी के पत्ते अर्पित करने से कृपा की प्राप्ती होती है भगवान विश्णु के साथ साथ मा तुलसी की भी कृपा प्राप्ती होती है अगर रोग भूत परिशान कर रहा हो तो ऐसे में रोज प्रातहा दो चम्मच तुलसी के रस को ओम नमो भगवते वासु देवाय मंतर से अभिमंतरित करके लेना चाहिए खाली पेट इससे एम्यूनिटी पावर बढ़ती है साथ ही दवायों का सर भी तेज हो जाता है स्वास्थे बढ़ने लगता है शक्ती बढ़ने लगती है तेज बढ़ने लगता है देखा जाए तो देव उठनी ग्यारस का महत्व दिवाली से कम नहीं है लोग इस दिन को दिवाली जेसा ही मनाते है और इसलिए इसे छोटी दिवाली भी कहा जाता है बहुत से प्रान्तों में इस दिन भोती हर्शोल लास के साथ लोग पठा के भी चलाते हैं भगवान विश्णू और तुलसी मैया का पूजन भी करते हैं तो इस दिन का इस्तमाल हमें भी अपने जीवन को सुखियम संपन बनाने के लिए अवश्य करना चाहिए इस दिन चांदी के विश्णू जी और साथ ही चांदी से बने तुलसी की स्थापना करके उनका विवहाभी करके उन्हें भी पूजन में लखने का कई जगों पर रिवाज है तो आप अनेक प्रकार से देव उठनी ग्यारस का उप्योग कर सकते हैं अपने जीवन में संपनता लाने के लिए स्वास्ते को लाने के लिए उम्मीद है आपको देव उठनी ग्यारस के बारे में काफी जानकारी प्राप्त हुई होगी इस वीडियो में साथ ही आपको ये पता चल गया होगा कि असली शाली ग्राम पत्थर हमें कहां मिलेगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दे शेयर कर दे अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर ले ताकि रोज आपको उप्योगी वीडियो तुरंत प्राप्त हो सकें कि मिलते हैं के लिए वीडियो में तब तक के लिए ओम नमस्षिवाय है